Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूं RT Teleprime की इस वीडियो सीरीज के आज के अधियाई में हम आपको बताएंगे Teleprime में नई कंपनी बनाना इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको Teleprime सौफ्टवेर डाउनलोड करना और इंस्टॉल करना बताया था आज हम आपको बताएंगे Teleprime में हिसाब किताब मैंटें करने के लिए नई कंपनी कैसे बनाते हैं साथ ही कुछ अन्य महत्पुन जानकारियां भी देंगे आगे बढ़ने से पहले एक निवेदन है कि यदि आप इस वीडियो का सही लाव लेना चाहते हैं तो जैसा आपको वीडियो में बताया जाए ठीक उसी तरह दो तीन बार प्रैक्टिस जरूर करें आए सबसे पहले Tally ओपन कर लेते हैं उसके लिए Tally के आइकॉन पर जाकर माउस से डबल क्लिक करें और यदि आएकॉन दिखाई नहीं बढ़ रहा है तो स्टार्ट बटन पर जाकर क्लिक करें और यहाँ टाइप करें Tally Prime ऐसा करते ही सबसे उपर Tally Prime दिखाई पड़ेगा जो कि सिलेक्टेट होगा एंटर प्रेस करें या उसपर पॉइंटर ले जाकर माउस से क्लिक करें यदि आप लाइसेंस्ट टैली सॉफ्टवेर का उप्योग कर रहे हैं तो सीधे Tally सॉफ्टवेर खुल जाएगा और यदि आप टैली का एडुकेशनल वर्जिन उप्योग कर रहे हैं तो इस तरह की विंडो दिखाई पड़ेगी इसमें Continue in Educational Mode पहले से ही सिलेक्टेड है आप चाहें तो एंटर प्रेस करें या माउस से उस पर क्लिक करें और यदि चाहें तो इसकी शॉटकट की T प्रेस करें यह देखिए यहां उपर कोने में टैली प्राइम EDU लिखा हुआ दिखाई दे रहा है आपका लाइसेंस जिस भी प्रकार का होगा जैसे Educational, Silver, Gold आदी वो यहां पर लिखा हुआ दिखाई देगा इस पर क्लिक करके आप लाइसेंस की सारी इंफोर्मेशन ले सकते हैं हम वापस पिछली स्क्रीन पर जाने के लिए Escape की प्रेस कर रहे हैं चले आगे बढ़ते हैं हम यह टैली में नई कंपनी बनाना है उसके लिए Create Company में जाना होगा देखिए उपर के और Create Company दिखाई पढ़ रहा है जो की Highlighted है आप चाहें तो Enter प्रेस करें या माउस से क्लिक करें यह देखिए Company Creation स्क्रीन आ गई है यहां आपको अपनी कंपनी का नाम देना होगा नाम टाइप करने के बाद आगे बढ़ते के लिए Enter प्रेस करें यह देखिए Mailing Name में वही नाम आ रहा है जो हमने उपर टाइप किया था Enter प्रेस करें अब Address में अपनी कंपनी का पूरा पता टाइप करें आपके जानकारिक के लिए पता देए कि Mailing Name में जो नाम होता है और यहां आप जो Address देते हैं टैली में कोई भी प्रिंट निकालने पर वो उस प्रिंट पर दिखाई पड़ता है यहां पर एक खास बाद ध्यान रखें टैली में सबी जगह आगे बढ़ने के लिए Enter का उप्योग किया जाता है और मान लिजे आपको लगा कि पहले कोई गलती हो गई है तो पीछे जाने के लिए Big Space की का उप्योग किया जाता है एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें स्टेट के आगे आपको अपना स्टेट यानि राज्य सेलेक करना है उसके लिए राइट साइड में लिस्ट आफ स्टेट्स आ रही है आप अपने स्टेट के नाम का पहला अक्षा टाइप करें जैसे हमने मध्य प्रदेश के लिए टाइप किया M तो देखिए इस अक्षर से शुरू होने वाले सभी स्टेट के नाम यहाँ पर दिखाई पढ़ रहे हैं आप अप या डाउन एरो की से अपनी स्टेट के नाम पर जाकर एंटर प्रेस करें पिन कोड में अपने शहर का पिन कोड डालें अब यहाँ पर अपना फोन नमबर डालें मालीजे आपके पास फोन नमबर नहीं है तो इसे ब्लैंक छोड़ने यानि स्किप करने के लिए एंटर प्रेस करें इसे तरह मांगी गए सभी जानकारी भड़ते हुए आगे बढ़ें फानेशल येर बिगिन्स फ्रॉम के सामने अभी जो फानेशल येर चल रहा होगा तैली खुद ही उसके आरंभ होने की तारिख यहाँ दे देगा यदि आप किसी और फानेशल येर में काम करना चाहते हैं तो उसके आरंभ होने की तारिख आप अपनी आवश्यक्ता के अनुसार यहाँ पर दे सकते हैं भारत में फानेशल येर एक अप्रेल से शुरू होकर 31 मार्च को समाप्त होता है और हम फानेशल येर 2020-21 का हिसाब किताब इस कंपनी में रखना चाहते हैं तो यहाँ हमें जो तारिख चाहिए वो है एक अप्रेल 2020 जो की दिखाई पढ़ रही है एंटर प्रेस करके आगे बढ़ेंगे इसके बाद आप देख रहे हैं Books Beginning From इसमें वो ही तारिख आ रही है जो हमने उपर डाली थी आप चाहें तो इसे बदल भी सकते हैं इसे बदलने के आवशिक्ता क्यों होती है उसका कारण समझ लेते हैं हम Financial Year 2020-21 में कंपनी बना रहे हैं और Financial Year की शुरुआत हो रही है एक अपरेल 2020 से तो ये तो सही है पर हमारी जो कंपनी है वो शुरू हो रही है एक जुलाई 2020 से यानि हम जो कंपनी बना रहे हैं उसमें हिसाब किताब एक जुलाई 2020 से रखने वाले हैं तो Books Beginning From में हम एक जुलाई 2020 डालेंगे इससे ये होगा कि यदि हम कंपनी में अंजानी में भी कोई ट्रांजेक्शन इसके पहले के पीरेड में रिकॉर्ड करने का प्रयास करेंगे तो वो नहीं होगा यहां एक और खास बात का ध्यान रखे Educational Mode में हम सिर्फ तीन ही तारीखों में काम कर सकते हैं और वो है एक दो और एक तीस मतलब जब आप डेट चेंज करेंगे तो टैली एक दो और एक तीस के अलावा किसी और डेट को एकसेप्ट नहीं करेगा इसलिए हमने यहां जुलाई की एक तारीख ली है यह देखिए एकसेप्ट वाली विंडो आ रही है आपने जो डीटेल्स दी हैं वो फिर से चेक कर लें यदि ठीक हैं तो इसे एकसेप्ट करने के लिए यस करना होगा जिसके लिए वाई प्रेस करें या फिर एंटर प्रेस करें यदि आपने जो डीटेल्स भरी हैं उन्हें एकसेप्ट नहीं करना चाहते हैं तो no के लिए n प्रेस करें या फिर escape की प्रेस करें ऐसा करते हैं आप प्रारंभिक स्थिती में आ जाएंगे अब यदि आप कुछ परिवर्टन करना चाहते हैं तो कर लें अब हमें आगे कोई correction नहीं करना है तो हम इस screen को accept करने के लिए control और A की को एक साथ प्रेस कर रहे हैं control और A किसी भी screen या window को accept करने का shortcut है देखें यहां एक message आ रहा है company created successfully और नीचे की और कुछ features दिखाई पढ़ रहे हैं इन features के बारे में हम आपको आगे समझाएंगे अभी हम इस pop-up window को accept करने के लिए control और A की को प्रेस कर रहे हैं देखें यहां पर gateway of tally की screen आ रही है इसमें सबसे उपर दिखाई देने वाले इस भाग को top menu bar कहते हैं इसमें हमें company, data, go to, import, export, email, print, help आदी से संबंधित options मिलते हैं इस top menu bar की विशिष्टा ये है कि tally में कोई भी काम करते समय यह हमेशा top पर ही उपलब्द रहता है और यदि हम tally में कोई काम कर रहे हैं तो उस काम को बंद किये बिना ही हम इन options का उप्योग कर सकते हैं चली आगे बढ़ते हैं, top menu bar के बाद अब बात करते हैं right side button bar के बारे में जिसमें अभी कुछ shortcuts दिखाई पड़ रहे हैं जब आप tally में आगे काम करेंगे तो आपके काम की जरूरत के हिसाब से यहां के shortcuts बदलते रहेंगे जैसे कि अभी हमने vouchers के लिए V प्रेस किया देखिए ऐसा करते ही vouchers से संबंदित shortcuts यहां पर आ गए हैं हम वापस पिछली स्क्रीन पर जाने के लिए escape की प्रेस कर रहे हैं यहां जो आप gateway of tally लिखा हुआ देख रहे हैं इसे हम tally का मुख्य दर्वाजा भी कह सकते हैं इसे चार भागों में organize किया गया है masters, transactions, utilities और reports इनके बारे में हम आगे काम करते समय दिटेल में जानेंगे अभी जो हमने company बनाई है वो खुली हुई है देखें यहां bold अक्षरों में उसका नाम दिखाई पढ़ रहा है और उपर की और current period में जिस period में company खुली है वो दिखाई पढ़ रहा है current date में आप 1 July 2020 देख रहे हैं यह वो ही तारीख है जो हमने company बनाते समय books beginning from में ली थी date of last century के नीचे कोई तारीख नहीं आ रही है उसके जगब पर no voucher centered लिखा है क्योंकि अभी हमने इस company में कोई transaction record नहीं किया है जब हम कोई transaction record कर देंगे तो आखिरी transaction की जो date होगी वो यहां पर दिखाई देगी चलिए अब एक नई company और बना लेते हैं उसके लिए create company option पर जाना होगा जो कि अब उपर दिखाई नहीं पड़ रहा है क्योंकि हमने जो company बनाई है वो open है अब create company के लिए उपर जहां पर company लिखा है वहां पर हमें mouse से क्लिक करना होगा या alter और के प्रेस करना होगा द्यान रखें किसी भी की के नीचे यदि एक underline हो तो इसका मतलब है कि alter के साथ उसकी को प्रेस करना है हम alter और के प्रेस कर रहे हैं ये देखें एक menu आ गया है जिसमें create highlighted है हम enter प्रेस कर रहे हैं enter प्रेस करते ही company creation screen आ गई है यहां company का नाम और details डाल देते हैं financial year begins from में 1 April 2020 by default आ रहा है और यही हमें चाहिए भी हम enter प्रेस कर रहे हैं देखें books beginning from में भी यही तारीख आ गई है हम यही रहने देते हैं और enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और company को accept कर लेते हैं देखें company created successfully का message आ रहा है और नीचे की और पहले की तरह ही कुछ features दिखाई पढ़ रहे हैं अभी हम इस pop-up window को accept करने के लिए control और A की press कर रहे हैं अभी हमने जो नई company बनाई अब उसका नाम bold अक्षरों में दिखाई पढ़ रहा है उपर के और current period में जिस period में यह company खुली है वो दिखाई पढ़ रहा है current date में आप 1 April 2020 लिखा हुआ देख रहे हैं यह वही तारीख है जो हमने company बनाते समय books beginning from में ली थी चलिए अब demo company के नाम से एक company और बना लेते हैं ध्यान रखे यदे हम कोई भी काम करेंगे तो जिस company का नाम bold अक्षर में दिखाई पढ़ रहा है वह काम उस company में होगा यदि आप कोई दूसरी company में काम करना चाहते हैं लिए माँस से क्लिक करें अब हम एक करके तीनों company इसको बन कर देते हैं company बन करने के लिए हम हमें उपर company पर ironशा करना होगा या और क के इसको प्रेस करना होगा यह देखे, menu open हो गया है, जिसमें आप shut लिखा हुआ देख रहे हैं, इसकी shortcut key है control और F3, और यही shortcut इस दरह से लिखा हुआ भी दिखाई पड़ सकता है, ध्यान रखें, किसी भी key के नीचे यदि दो underlines हों, तो इसका मतलब है कि control के साथ उस key को press करना है, अभी हमने जो shortcut key देखी, उसका उपयोग हम बाहर से ही कर सकते हैं, तो आएए उसके लिए escape key प्रेस करके पहले वाली screen पर चलते हैं, यह हम पुरानी screen पर आ गए हैं, शट कंपनी के लिए control और F3 keys को एक साथ प्रेस करें, यह देखे शट कंपनी की screen आ रही है, और अभी टैली में जितनी भी कंपनियां खुली हुई हैं, उनके नाम दिखाई पड़ रहे हैं, आप ज़स भी कंपनी को बंद करना चाहते हैं, उस पर जाकर एंटर प्रेस कर द देते हैं, अब टैली बंद करने के लिए escape की प्रेस करें, एक pop-up आएगा जिसमें quit लिखा है, और उसके बाद question mark है, यानि पूछा जा रहा है कि क्या आप टैली बंद करना चाहते हैं, yes के लिए enter प्रेस करें और यदि आप टैली बंद नहीं करना चाहते हैं, तो end प्रेस करें, हम end प्रेस करें हैं, ध्यान दें, स्क्रीन से सीधर टैली बंद करने के लिए shortcut है control Q, इन्हें एक साथ प्रेस करें, इस वेडियो में आपने जाना, टैली स्टार्ट करना, नई कंपनी बनाना, कंपनी शट करना और टैली बंद करने के बारे में, अगली वेडियो में ह कि ए कूलूब भीक टेन प्रबाइब।